बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। Qwaid E Tajweed Course, आज हम सबक नंबर सोलह पढ़ने जा रहे हैं और आज हम हरकात में ज़ेर की हरकत को देखेंगे। जी तो एक दफ़ा हम हरकात की डेफिनेशन को फिर से देख लेते हैं कि हरकात जो है वो हरकत की जमा है। ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकात कहते हैं और हर ज़बर और पेश हर्फ के ऊपर, जबकि ज़ेर जो है वो हर्फ के नीचे होता है। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक ज़ेर का है। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो उसे मुतहर्रिक कहते हैं, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश वाले हर्फ को मुतहर्रिक कहते हैं। ज़बर को मुंह और आवाज़ खोल कर, ज़ेर को आवाज़ को गिरा कर और पेश को होंठों को गोल करके अदा करेंगे। हरकात को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। अब मारूफ मतलब कि हमने इसको मजहूल नहीं करना, यानी कि जैसे कि बा ज़बर बा है, बा ज़ेर बी, तो बा ज़ेर बे नहीं कहेंगे, दाल ज़ेर दे नहीं कहेंगे, यानी दाल ज़ेर दी, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी। ठीक है, अलिफ़ पर कोई हरकत या जज़्म आ जाए तो उसे हमज़ा पढ़ेंगे। ठीक है, अलिफ़ पर जब कोई हरकत या जज़्म आ जाए तो उसको हमज़ा पढ़ेंगे। रॉ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को पुर और रॉ के नीचे ज़ेर हो तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। ठीक है, ये हमारे हरकात के उसूल थे। अब हम मश्क की जानिब चलते हैं। बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती, सा ज़ेर सी, बी ती सी। ठीक है, इबिली, अज़िन, अहिद, हफ़िज़, करिह, शरिब, हसिब, आलिम, मलिकी, सईक़, सईक़, समिअ, लबिस, तफ़िक़। ठीक है, ये देखें आपने जो हरकात है ना इनको बिल्कुल लंबा नहीं करना। इबिली, ठीक है, अज़िन, एक दफ़ा से फिर से। ठीक है, अब रॉ है ना यहाँ पर, शरीबा, शरीबा, इसको आपने बारीक पढ़ना है रॉ को। और देखेंगी हरकत को बिल्कुल आपने लंबा नहीं करना। और जैसे कि यहाँ पर है ना मालिकी, काफ ज़ेर की, आपने माले की नहीं पढ़ना, माली के, इस तरीके से ये मजहूल होता है। ठीक है, आपने इनको मारूफ पढ़ना है। समिअ, लबिस, तौफ़ीक़। अब तो और कौफ यहाँ पर मोटे हरूफ हैं, आपने इनको मोटा अदा करना है। ठीक है, आइन को आपने हल्के दरमियान से अदा करना है। आमिला, आहिदा। ठीक है।